Hello guys, welcome to my YouTube channel Junaidopedia. और आज मैं आप सबको व्हाट्सएप पे कुछ इंपॉर्टेंट और यूज़फुल ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ जो आपके बहुत ही काम आएंगे। सो, चलिए बढ़ते हैं अपनी फर्स्ट ट्रिक की तरफ। सो, हमारी फर्स्ट ट्रिक है कि आप अपने नंबर को कैसे चेंज कर सकते हैं। मान लो अपने व्हाट्सएप को आप अलग सिम पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप उसे कैसे करेंगे। सो, उसके लिए आपको अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। आपको टॉप राइट पर तीन डॉट दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे बॉटम वाला सेटिंग है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फर्स्ट ऑप्शन अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके अंदर जो फोर्थ ऑप्शन है चेंज नंबर पर, आपको उस पर क्लिक कर देना है। फिर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है इस पर आपको अभी जो आप नंबर यूज़ कर रहे हैं आपको वो नंबर को टाइप करना है और सेकंड वाले पर आपको अपना नया नंबर टाइप करना है जिस पर आपको ट्रांसफ़र करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए और आपका चेंज हो जाएगा। सो, चलिए बढ़ते हैं अपने सेकंड ट्रिक की तरफ। उसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर ही ये सेकंड वाला ऑप्शन चैट्स का होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो फर्स्ट ऑप्शन थीम का है उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप अपने इसको लाइट कर देता हूँ, मेरा डार्क में है तो, लेकिन आप देख सकते हो अभी भी डार्क मोड में है। ऐसा तब होता है अगर आपका मोबाइल में डार्क मोड ऑन है और व्हाट्सएप का लाइट मोड ऑन है। सो आप मोबाइल का डार्क मोड ऑफ कर दीजिए तो आपका ये भी नॉर्मली लाइट मोड में आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इसे वापस डार्क मोड में लाने के लिए तो आप उसे बिना अपने मोबाइल के डार्क मोड को ऑन करके आप इसके अंदर से ही थीम को डार्क कर सकते हो। फिर ओके में क्लिक कर दीजिए। सो आपका डार्क मोड वापस ऑन हो चुका है। अब मैं वॉलपेपर चेंज करने के बारे में बताता हूँ। उसके सेटिंग्स के अंदर ही चैट्स के अंदर वापस यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है वॉलपेपर का, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर आपको इसका डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर दिख जाएगा। इसको चेंज करने के लिए आपको चेंज पर जाना है। फिर आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पे आप माय फ़ोटोज़ से अपने गैलरी के फ़ोटोज़ को ले सकते हो और सॉलिड कलर्स से आप जो डिफ़ॉल्ट इसके सॉलिड कलर्स होते हैं जैसे कि आपको ग्रीन, ब्लू और अलग कलर्स मिल जाते हैं, वही डिफ़ॉल्ट होता है। और यहाँ पे ब्राइट के अंदर आपको बहुत सारे डिफ़ॉल्ट ब्राइट वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। इसमें मैं एक लगा कर दिखाता हूँ, जैसे टावर वाला। फिर आपको यहाँ पर सेट वॉलपेपर पर क्लिक कर देना है और आपका वॉलपेपर सेट हो गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं इसे बैकग्राउंड में मेरा वो टावर आ चुका है। सो चलिए बढ़ते हैं अपने थर्ड ट्रिक की तरफ। उसके लिए आपको एक तीन डॉट पर क्लिक कर कर सेटिंग्स के अंदर ही वापस नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर आपका जो सेकंड ऑप्शन है नोटिफिकेशन टोन, ये आपका नोटिफिकेशन का साउंड होता है। इस पर क्लिक कर कर फिर फाइल मैनेजर सेलेक्ट करके आप ये नोटिफिकेशन का साउंड को चेंज कर सकते हैं। आपके जितना भी ऑडियो फाइल्स है वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। आप सेलेक्ट कर कर ओके करने के बाद आपका नोटिफिकेशन चेंज हो जाएगा। सो, चलिए बढ़ते हैं अपनी फोर्थ ट्रिक की तरफ। यहाँ पर आप स्टोरेज एंड डेटा पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद बॉटम पर आपको दिख रहा होगा फ़ोटो अपलोड क्वालिटी। इसका मतलब ऐसा होता है कि अगर आप किसी को कोई फ़ोटो सेंड करते हो तो उसका क्वालिटी कम होकर जाता है आपका इंटरनेट स्पीड के अकॉर्डिंग। अगर आप इसे बेस्ट क्वालिटी पर सेलेक्ट कर देते हो तो ये आपका जितना क्वालिटी है उतना ही रहता है, लेकिन अगर आप डेटा सेवर करते हो तो आपको जितना क्वालिटी है उससे हल्का सा कम क्वालिटी होकर जाता है, लेकिन वो जल्दी सेंड हो जाता है। सो, चलिए बढ़ते हैं अपनी फिफ्थ ट्रिक की ओर। यहाँ पर आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आपको अपना प्रोफाइल फ़ोटो चेंज करना है तो आपको इस पर क्लिक कर कर आप यहाँ पर कैमरा सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको कैमरा से फ़ोटो खींचना है, अगर आपके पास ऑलरेडी ये प्रोफाइल फ़ोटो है तो आप गैलरी पर क्लिक करके उसे सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, अपना नाम। अगर आपको इसे चेंज करना है तो राइट साइड पर आपको ये पेंसिल का सिंबल दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर अभी आप इसे चेंज कर सकते हो। उसके बाद सेव पर क्लिक कर दीजिए और आपका नाम सेव हो जाएगा। उसके बाद ये सेकंड वाला ऑप्शन है अबाउट। यहाँ पर आप अपने बारे में कुछ लिख सकते हो या फिर कोई थॉट या कोई कोट आप यहाँ पर लिख सकते हो। अगर कोई इंसान आपका कांटेक्ट को सर्च करता है व्हाट्सएप में तो ये आपको उस, आपके नाम के नीचे दिख जाता है। व्हाट्सएप में ये default hi there I am using WhatsApp ऐसा कुछ होता है। आपको इसे भी चेंज करने के लिए सेम जैसा आपने नेम चेंज किया था वैसे ही पेंसिल के बटन पर क्लिक कर कर आप इसे चेंज कर सकते हो। सो, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो पर। सो, तब तक के लिए बाय बाय।